नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूँ विवेक मिश्र। शाम को आठ बज चुके हैं और वक्त हो चला है 8 PM News Bulletin के साप्ताहिक करंट अफेयर्स का। अपने इस खास सेशन में हम बीते सप्ताह की उन सभी जरूरी खबरों पर नजर डालते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो चलिए आज की बड़ी खबरों के साथ बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। कोरोना महामारी के बीच चीन में एक नया वायरस टिक बॉर्न ने दस्तक दिया है। इस संक्रामक बीमारी से सात लोगों की जान गई और 60 से ज़्यादा लोग संक्रमित हो चुके हैं। इस नई बीमारी के मानव से मानव संचरण की संभावनाओं के बारे में चेतावनी दी गई है। मीडिया खबरों के अनुसार पूर्वी चीन के जियांगसू प्रांत में अब तक एसएफटीएस वायरस से सैंतीस से ज़्यादा लोग संक्रमित हो चुके हैं, जबकि अनहुई प्रांत में भी 23 लोगों के संक्रमित होने की खबर है। एसएफटीएस कोई नया वायरस नहीं है, इसका पता चीन में साल 2011 में ही चल चुका था। विषाणु वैज्ञानिकों का मानना है कि यह संक्रमण पशुओं के शरीर में चिपकने वाले टिक नाम के कीड़े से इंसानों में फैल सकता है। आपको बता दें कि एसएफटीएस बुन्या वायरस कैटेगरी का एक वायरस है। भारतीय रेलवे ने 7 अगस्त 2020 से किसान रेल की शुरुआत की है। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देश की पहली किसान ट्रेन को हरी झंडी दी। देश की यह पहली किसान ट्रेन महाराष्ट्र के नासिक जिले के देवलाली से 7 अगस्त को रवाना होकर बिहार के दानापुर पहुंचेगी। किसान रेल से किसानों के जल्दी खराब होने वाले सामानों को समय पर पहुंचाया जाएगा। साप्ताहिक चलने वाली इस ट्रेन में 11 पार्सल डिब्बे लगाए गए हैं। पूरी यात्रा के दौरान किसान रेल 1519 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। इस रेल में रेफ्रिजरेटेड कोच लगे हैं। रेलवे ने इसे 17 टन की क्षमता के साथ कपूरथला कोच फैक्ट्री में बनवाया है। इसमें चलता फिरता कोल्ड स्टोरेज होगा। किसान ट्रेन पूरी तरह पार्सल ट्रेन होगी। इसे भारतीय रेलवे और कृषि मंत्रालय के संयुक्त प्रयास के बाद शुरू किया गया है। दुबई से आ रहे एयर इंडिया का विमान केरल के कोझिकोड में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। इसमें चालक दलों समेत 190 लोग सवार थे। बताया जा रहा है कि विमान हादसे के शिकार 18 लोगों में एक कोरोना पॉजिटिव भी था। नागरिक उड्डयन निदेशालय डीजीसीए ने कहा कि हादसे के समय विजिबिलिटी कम और भारी बारिश हो रही थी। हादसे में विमान के दो टुकड़े हो गए।
राजस्थान की गहलोत सरकार ने गुर्जर समाज सहित अति पिछड़ा वर्ग में शामिल पाँच जातियों के युवाओं को राजस्थान न्यायिक सेवा में एक प्रतिशत की जगह पाँच प्रतिशत आरक्षण देने का निर्णय लिया है। इसके लिए राज्य मंत्रिमंडल ने राजस्थान की न्यायिक सेवा नियमावली 2010 में आवश्यक संशोधन को मंजूरी दे दी है। इस परिवर्तन के बाद प्रदेश में गुर्जर समेत बंजारा, गडरिया आदि कई अति पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी इसका लाभ उठा सकेंगे। प्रदेश के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि गुर्जरों सहित अति पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को राजस्थान न्यायिक सेवा में एक प्रतिशत की जगह अब पाँच प्रतिशत आरक्षण के लिए राजस्थान के न्यायिक सेवा नियमावली में संशोधन के लिए मंजूरी मिल गई है। बीते चार अगस्त को पाकिस्तानी कैबिनेट ने पाकिस्तान के नए राजनीतिक नक्शे को मंजूरी दे दी है। पाकिस्तान ने अपने नवीनतम राजनैतिक मानचित्र में जम्मू कश्मीर, लद्दाख, जूनागढ़ को पाकिस्तान का हिस्सा बताया है। इसके पूर्व नेपाल भी ऐसी हरकत कर चुका है। नेपाल ने भी भारत के लिपुलेख, कालापानी और लिम्पियाधुरा को अपने हिस्से में दिखाया था। पाकिस्तान सरकार ने यह कायराना हरकत भारत सरकार की ओर से पिछले साल जम्मू कश्मीर के अनुच्छेद 370 हटाए जाने की पहली बरसी की पूर्व संध्या पर किया है। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान ने 4 अगस्त को जानकारी देते हुए कहा कि कैबिनेट के इस फैसले का तमाम विपक्षी पार्टियों और पाक अधिकृत कश्मीर की कश्मीरी नेतृत्व ने भी स्वागत किया है। इस मौके पर इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान का नया नक्शा पाकिस्तानी जनता की मांग का प्रतिनिधित्व करता है। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने कहा कि अब मुल्क के सभी स्कूलों, कॉलेज और सभी सरकारी दफ्तरों में 4 अगस्त को कैबिनेट से मंजूर नक्शा ही आधिकारिक नक्शा माना जाएगा। भारत ने पाकिस्तान के इस नए राजनीतिक नक्शे को खारिज करते हुए कहा कि इस नक्शे की न तो कोई कानूनी वैधता है और न ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी कोई मान्यता। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान के बयानों का पलटवार करते हुए भारतीय विदेश मंत्रालय ने कहा कि हमने भी पाकिस्तान के तथाकथित राजनीतिक नक्शे को देखा है। यह नक्शा भारतीय राज्य गुजरात और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख क्षेत्र में आधारहीन दावेदारी है, जो सिर्फ राजनीतिक मूर्खता में उठाया गया कदम है। गौरतलब है कि बीते साल 5 अगस्त को भारतीय संविधान की अनुच्छेद 370 के तहत भारतीय कश्मीर को मिलने वाले विशेष राज्य के दर्जे को खत्म कर दिया गया था। इसके अलावा जम्मू कश्मीर राज्य को खत्म कर इसके दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख में तब्दील कर दिया गया।
हाल ही में चीन ने पाकिस्तान, अफगानिस्तान और नेपाल के विदेश मंत्रियों के साथ चतुष्पक्षीय वार्ता का आयोजन किया। चीन की इस कूटनीतिक वार्ता में कोविड 19 महामारी को रोकने, आर्थिक सुधार को बढ़ावा देने और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जैसी बुनियादी परियोजनाओं को फिर से शुरू करने के लिए चार सूत्रीय योजना का प्रस्ताव रखा गया। इस प्रस्ताव में महामारी से लड़ने में आम सहमति साझा करना, चीन और पाकिस्तान के महामारी के संयुक्त रोकथाम और नियंत्रण मॉडल से सीखना, चारों देशों के बीच ग्रीन चैनल खोलने पर विचार करना, चीन अन्य तीन देशों के साथ कोरोना महामारी से बचाव के संदर्भ में विशेष तकनीक और टीके साझा करने जैसी पहल शामिल की गई है। हाल ही में आर्थिक रूप से कमजोर या इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन यानी ईडब्ल्यूएस के लिए नौकरियों और दाखिले में 10 फीसदी आरक्षण की व्यवस्था करने वाले संविधान संशोधन को चुनौती देने वाली याचिकाओं को सर्वोच्च न्यायालय के पाँच न्यायाधीशों की संवैधानिक पीठ के पास हस्तांतरित कर दिया गया। साथ ही प्रधान न्यायाधीश एस ए बोबड़े की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय खंडपीठ ने यह भी आदेश दिया है कि इससे संबंधित उच्च न्यायालयों में लंबित याचिकाओं को भी पाँच न्यायाधीशों की संवैधानिक पीठ को हस्तांतरित किया जाए। दरअसल 103वें संविधान संशोधन के जरिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद 15 और 16 में खंड 6 को शामिल किया गया था। इसी 103वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 की संवैधानिक वैधता को चुनौती देने के लिए याचिका दायर की गई थी। गौरतलब है कि इस पूरे मामले पर सुनवाई करते हुए न्यायमूर्ति बोबड़े की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने 31 जुलाई 2019 को अपना निर्णय सुरक्षित रख लिया था। दरअसल माननीय सर्वोच्च न्यायालय को यह तय करना था कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण की वैधता से संबंधित मामलों को संवैधानिक पीठ के पास भेजा जाए या नहीं भेजा जाए। 30 जुलाई को वर्ल्ड डे अगेंस्ट ट्रैफिकिंग मनाया जाता है। इस अवसर पर कॉमनवेल्थ ह्यूमन राइट्स इनिशिएटिव और वॉक फ्री नाम की संस्था ने दासता के संदर्भ में एक रिपोर्ट प्रकाशित की है। आपको बता दें कि वॉक फ्री एक अंतर्राष्ट्रीय दासता विरोधी संगठन है। इस रिपोर्ट में राष्ट्रमंडल देशों द्वारा साल 2018 के बलात्श्रम, मानव तस्करी आदि को समाप्त करने और सतत विकास के लक्ष्य को प्राप्त करने और आधुनिक दासता की स्थिति को साल 2030 तक समाप्त करने की दिशा में प्रगति का आकलन किया गया है। रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में सार्वजनिक प्रतिक्रिया या फीडबैक के लिए रक्षा उत्पादन और निर्यात संवर्धन नीति 2020 का मसौदा तैयार किया है।
यह मसौदा रक्षा उत्पादन क्षमताओं और निर्यात के लिए एक अतिव्यापी मार्गदर्शक दस्तावेज के रूप में परिकल्पित किया जा रहा है। इस मसौदा का लक्ष्य साल 2025 तक एयरोस्पेस और रक्षा वस्तुओं और सेवाओं के 5 बिलियन अमेरिकी डॉलर के निर्यात सहित एक लाख पचहत्तर हजार करोड़ रुपए का विनिर्माण कारोबार सुनिश्चित करना है। इतना ही नहीं, रक्षा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक गतिशील, मजबूत और प्रतिस्पर्धी रक्षा उद्योग विकसित करना है। इस मसौदे से आयात पर निर्भरता कम और घरेलू डिजाइन के विकास के साथ मेक इन इंडिया पहल को आगे बढ़ाया जाएगा। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड यानी सेबी के प्रमुख अजय त्यागी का कार्यकाल केंद्र सरकार ने बढ़ा दिया है। श्री त्यागी का कार्यकाल इसी साल सितंबर में समाप्त हो रहा था। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने त्यागी का कार्यकाल फरवरी 2022 तक के लिए बढ़ाया है। कार्मिक मंत्रालय के एक बयान में कहा गया कि प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने त्यागी का कार्यकाल 18 माह बढ़ाने को मंजूरी दे दी है। श्री त्यागी का कार्यकाल 1 सितंबर 2020 से 28 फरवरी 2022 तक के लिए बढ़ाया गया है। श्रीलंका के संसदीय चुनाव में श्रीलंका पीपुल्स पार्टी को एक बार फिर शानदार जीत मिली है। मतलब साफ है कि अब महिंद्रा राजपक्षे श्रीलंका के प्रधानमंत्री बने रहेंगे। आपको बता दें कि बीते साल नवंबर में महिंद्रा राजपक्षे को केयरटेकर प्रधानमंत्री बनाया गया था। इस चुनाव में उनकी पार्टी को दो तिहाई बहुमत मिला है। गौरतलब है कि नौ महीने पहले महिंद्रा राजपक्षे की पार्टी की राष्ट्रपति चुनाव में जीत मिली थी। महिंद्रा के छोटे भाई गोटाबाया राजपक्षे पहले से ही देश के राष्ट्रपति हैं। महिंद्रा राजपक्षे की इस शानदार जीत पर भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फोन कर बधाई दी है। राजस्थान सरकार ने अपने अधिकारियों को 20 अगस्त से प्रदेश भर में इंदिरा रसोई योजना शुरू करने का निर्देश दिया है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि यह योजना राजस्थान सरकार के नो हंगर नो स्लिप के संकल्प को साकार करने की दिशा में एक और कदम है। इस योजना के तहत जरूरतमंदों और गरीबों को आठ रुपये प्रति प्लेट में स्वास्थ्य और पौष्टिक भोजन दिया जाएगा। इस योजना पर राज्य सरकार प्रतिवर्ष तकरीबन 100 करोड़ रुपए खर्च करेगी। पूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के नाम पर बनी यह योजना राज्य के 213 शहरी स्थानीय निकायों में तीन सौ अट्ठावन रसोई घरों द्वारा चलाया जाएगा। भोजन की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए राज्य स्तर और जिला स्तर पर एक समिति बनाई जाएगी।
भारत ने फैसला किया है कि भारत की महिला टीम विश्व स्क्वाश चैंपियनशिप 2020 में हिस्सा नहीं लेगी। यह फैसला संबंधित अथॉरिटी द्वारा कोरोना महामारी के कारण तैयारी में कमी और यात्रा के अनिश्चितताओं के कारण को ध्यान में रखते हुए लिया गया। भारतीय स्क्वाश रैकेट महासंघ यानी एसआरएफआई ने यह फैसला खिलाड़ियों से परामर्श के बाद 3 अगस्त को लिया। विश्व महिला स्क्वाश चैंपियनशिप 2020 प्रतियोगिता 15 से 20 सितंबर के बीच मलेशिया के कुआलालंपुर में आयोजित किया जा रहा है, जिसमें विश्व भर से कई टीमें हिस्सा ले रही हैं। हाल ही में नेपाल के विदेश मंत्री ने अपने एक बयान में कहा कि भारत, नेपाल और यूनाइटेड किंगडम के बीच साल उन्नीस सौ सैंतालीस का समझौता जो गोरखा सैनिकों की सैन्य सेवा से संबंधित है, वह निरर्थक हो गया है। यह एक ऐसा समझौता था जिसके माध्यम से नेपाली युवाओं को विदेश जाने की मंजूरी मिलती थी। इस समझौते के अनुसार भारत और ब्रिटेन अपने देश की सेना में नेपाली या गोरखाओं की भर्ती करते थे। नेपाल के गोरखा सैनिक तकरीबन 60 सालों से भारतीय सेना का अभिन्न अंग रहे हैं और वर्तमान समय में सात गोरखा रेजिमेंट में कुल उनतालीस बटालियन कार्यरत हैं। जम्मू कश्मीर के पूर्व उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू को भारत का नया नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी सीएजी नियुक्त किया गया। आईएएस अधिकारी गिरीश चंद्र मुर्मू राजीव महर्षि का स्थान लेंगे। राजीव महर्षि का कार्यकाल 7 अगस्त को पूरा हो गया। उनको साल 2017 में सीएजी नियुक्त किया गया था। उनका कार्यकाल तीन वर्ष का था। गिरीश चंद्र मुर्मू 8 अगस्त को राष्ट्रपति भवन में अपना पदभार ग्रहण करने के लिए शपथ लिए। मुर्मू उन्नीस सौ पचासी बैच के गुजरात कैडर के आईएएस रहे हैं। गुजरात में तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रधान सचिव रहते हुए उन्होंने कई परियोजनाओं पर कार्य किया था। भारत की शीर्ष दवा नियामक निकाय drug controller general of India यानी डीसीजीआई ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया यानी एसआईआई को कोरोना वायरस के खिलाफ ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय द्वारा विकसित एस्ट्राजेनेका वैक्सीन के दूसरे और तीसरे चरण के परीक्षण की अनुमति दे दी है। अब इस वैक्सीन का परीक्षण देश भर में सत्रह चयनित संस्थानों में किया जाएगा। इस परीक्षण में लगभग 1600 लोग भाग लेंगे जो एम्स दिल्ली, एम्स जोधपुर, गोरखपुर, नेहरू अस्पताल, आईएसएस अकादमी मैसूर और अन्य तेरह जगहों पर किया जाएगा। जो स्वयंसेवक इस परीक्षण में भाग लेंगे उनकी उम्र 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। इनमें से प्रत्येक को चार सप्ताह में दो खुराक दिया जाएगा। पहले खुराक के 29 दिन बाद दवा की दूसरी खुराक दी जाएगी।
इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल का तेरहवां संस्करण संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई में खेला जाएगा। इसकी पुष्टि बीसीसीआई ने कर दिया है, लेकिन बीसीसीआई को अभी केंद्र सरकार से मंजूरी मिलना बाकी है। यह टूर्नामेंट 29 सितंबर से 10 नवंबर के बीच खेला जाएगा। इसके अलावा बीसीसीआई ने महिला आईपीएल कराने की भी योजना बनाई है, जिसको लेकर बीसीसीआई जल्द ही कोई आधिकारिक तिथि की घोषणा कर सकता है। वहीं आईपीएल के मुख्य प्रायोजक के रूप में चीनी स्पॉन्सर वीवो बरकरार रहेगा, जिसको लेकर बीसीसीआई को विरोध का सामना करना पड़ रहा है। कोरोना संकट के वजह से अप्रैल से मई के बीच होने वाले इस टूर्नामेंट को स्थगित कर दिया गया था, लेकिन 2020 विश्व कप रद्द होने के बाद बीसीसीआई द्वारा इसे दोबारा कराने का फैसला लिया गया। आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियों से संबंधित योजना को राज्य के राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन की मंजूरी मिल गई है। इस संबंध में राज्यपाल ने आंध्र प्रदेश विकेंद्रीकरण एवं समग्र क्षेत्रों का समावेशी विकास विधेयक 2020 और राजधानी क्षेत्र विकास प्राधिकरण निरसन विधेयक 2020 को मंजूरी दे दी है। आंध्र प्रदेश की सरकार की योजनानुसार राज्य में निर्माणाधीन अमरावती को विधायी राजधानी, विशाखापट्टनम को कार्यकारी राजधानी और कर्नूल को न्यायिक राजधानी के रूप में मान्यता मिल जाएगी। यह निर्णय retired IAS G N Rao की अध्यक्षता वाली समिति के सुझाव पर लिया गया है। यह मॉडल दक्षिण अफ्रीका मॉडल के नाम से जाना जाएगा। हाल ही में वैज्ञानिकों के एक समूह द्वारा यह दावा किया गया कि भारतीयों में विटामिन डी की कमी कोविड 19 के मरीजों को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर रहा है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत के विभिन्न राज्यों के लोगों में विटामिन डी का स्तर तीन दशमलव एक पाँच नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर से बावन दशमलव नौ नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर तक पाया गया, जो औसत आवश्यकता स्तर 30 से 100 नैनोग्राम प्रति मिलीलीटर से काफ़ी कम था। विटामिन डी वसा में घुलनशील एक विटामिन है जो प्राकृतिक रूप से बहुत कम खाद्य पदार्थों जैसे मछली और मछली के यकृत के तेल, पनीर और अंडे की जर्दी यानी पीले वाले भाग में पाया जाता है। इसका स्राव शरीर में उस समय होता है जब सूर्य के प्रकाश की पराबैंगनी किरणें त्वचा पर पड़ती हैं। साथ ही विटामिन डी रक्त में कैल्शियम और फास्फेट की पर्याप्त मात्रा को बनाए रखने में भी मदद करता है। भारत में प्रत्येक वर्ष श्रावणी पूर्णिमा के दिन संस्कृत दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष यह दिवस 3 अगस्त को श्रावणी पूर्णिमा के दिन मनाया गया। आपको बताते चलें कि साल 2019 में भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय के आदेश से केंद्रीय और राज्य स्तर पर संस्कृत दिवस मनाने का आदेश जारी किया गया था। तब से संपूर्ण भारत में इसी दिन संस्कृत दिवस मनाया जाता है। श्रावणी पूर्णिमा के दिन संस्कृत दिवस मनाए जाने का कारण है कि प्राचीन समय में इसी दिन शिक्षण सत्र शुरू होता था और छात्र इसी दिन से पठन पाठन का कार्य शुरू करते थे।
2 अगस्त को केंद्रीय संचार मंत्री ने महाराष्ट्र के अकोला में भारत एयर फाइबर सेवा का उद्घाटन किया। इस सर्विस के माध्यम से महाराष्ट्र के अकोला और वाशिम ज़िले में वायरलेस इंटरनेट कनेक्शन की सुविधा प्रदान किया जाएगा। भारत एयर फाइबर सेवा भारत संचार निगम लिमिटेड यानी बीएसएनएल के द्वारा डिजिटल इंडिया के तहत एक स्वदेशी पहल है। इसका उद्देश्य बीएसएनएल की मौजूदगी वाले स्थानों से 20 किलोमीटर के सर्कल में वायरलेस इंटरनेट कनेक्टिविटी उपलब्ध कराना है। अभी तक बीएसएनएल स्थानीय टेलीकॉम पार्टनर्स की सहायता से सस्ता इंटरनेट सेवा प्रदान करता आ रहा है। इस सेवा के तहत बीएसएनएल 100 एमबीपीएस की स्पीड तक की इंटरनेट सेवा उपलब्ध कराएगा। इस्लामाबाद उच्च न्यायालय की दो सदस्यीय पीठ ने 50 वर्षीय सेवानिवृत्त भारतीय नौसेना अधिकारी कुलभूषण जाधव के मामले में तीन वरिष्ठ वकीलों की नियुक्ति की मंजूरी दे दी है। कुलभूषण जाधव को पाकिस्तानी सैन्य अदालत ने जासूसी और आतंकवाद के आरोपों में अप्रैल 2017 में मौत की सजा सुनाई थी, जिसको लेकर Bharat international court of justice यानी आईसीटी का दरवाज़ा खटखटाया था। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत और केंद्रीय कपड़ा, महिला और बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने स्वच्छ भारत क्रांति नाम से एक पुस्तक लॉन्च किया है। पेयजल और स्वच्छता विभाग के सचिव श्री परमेश्वरन अय्यर द्वारा संपादित पुस्तक द स्वच्छ भारत रिवॉल्यूशन का यह हिंदी अनुवाद है। पुस्तक को चार प्रमुख खंडों में व्यवस्थित किया गया है, जो स्वच्छ भारत मिशन के चार प्रमुख सार्वजनिक वित्त पोषण, राजनीतिक नेतृत्व, भागीदारी और जन भागीदारी स्तंभ हैं। यह पुस्तक 35 निबंधों के माध्यम से अपने दृष्टिकोण को साझा करते हुए स्वच्छ भारत मिशन के उल्लेखनीय यात्रा को दर्शाती है। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास की अध्यक्षता में छह सदस्यीय मौद्रिक नीति समिति यानी एमपीसी की बैठक 4 से 6 अगस्त के बीच मुंबई में संपन्न हुई। यह बैठक चालू वित्त वर्ष 2020-21 की तीसरी द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा की बैठक थी। इस बैठक में समिति ने सर्वसम्मति से नीतिगत दरों में कोई परिवर्तन नहीं करने का निर्णय लिया। इस बैठक में आरबीआई ने रेपो दर को चार फीसदी और बैंक दर को चार दशमलव दो पाँच फीसदी पर ही बनाए रखा है। इस बैठक के बाद आरबीआई गवर्नर ने कहा कि उपभोक्ता सूचकांक आधारित मुद्रास्फीति की दर जो मार्च में पाँच दशमलव आठ फीसदी थी, वह जून में अंतरिम अनुमानों के अनुसार छह दशमलव एक फीसदी हो गई है। फिलहाल 8 पीएम के साप्ताहिक करंट अफेयर्स में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऐसे ही बेहतरीन जानकारी के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।